अगर आपके पास है 25 पैसे का गैंडे वाला सिक्का है तो आप बन सकते हैं लखपति। केवल 25 पैसे का गैंडे वाले सिक्का की कीमत तीन लाख से करोड़ों रुपए तक हो सकती है। आश्चर्यचकित मत होइए, यह सही है। आंध्र प्रदेश में सिक्के की दुकान लगाने वाले व्यापारी के पास इसी तरह कुछ सिक्के संग्रहित हैं, जिनमें से एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे का गैंडे वाला सिक्का है। ये सिक्का वह उन्होंने तीन लाख रुपए में बेचा है। यदि आपके पास भी तरह के सिक्के हैं तो उन्हें आप भी ऑनलाइन शॉप पर बेच सकते हैं। इतिहासकारों की माने तो यह पहली ऐसी चवान्नी थी जिसका आकार गोल नहीं था। इतिहासकार बताते हैं कि मशीन से बनी चवान्नी पहली बार 1835 में चलन में आई। उसे ईस्ट इंडिया कंपनी के विलियम चतुर्थ के नाम पर जारी किया गया था। तब यह चांदी की हुआ करती थी। पुराने सिक्कों के संग्रह का शौक रखने वाले सड़सठ वर्षीय बुजुर्ग श्री भगवान ने बताया कि 1940 तक आई चवन्नियां पूरी तरह चांदी की रही, लेकिन इसके बाद मिलावट का दौर शुरू हुआ और 1942 सेकंड 1945 के बीच आधी चांदी की चवान्नी बाजार में उतारी गई, लेकिन उसके बाद 1946 सेकंड निकल की चवान्नी चलन में आई। निकल की चवन्नी के एक तरफ जॉर्ज षष्ठम और दूसरी ओर इंडियन टाइगर का चित्र बना हुआ था। दरअसल इससे पहले व्यापार के लिए कोई मुद्रा अस्तित्व में नहीं थी। लोग एक सामान के बदले दूसरा सामान लेते थे, यानी वस्तु विनिमय व्यवस्था थी। इसे बटर सिस्टम भी कहा जाता था, लेकिन वस्तु विनिमय में आने वाली दिक्कतों को देखते हुए मुद्रा की जरूरत महसूस हुई, जिसके निर्धारित मूल्य पर कोई भी चीज खरीदी या बेची जा सके। इस तरह मुद्रा के रूप में सिक्का अस्तित्व में आया। ये वीडियो आपको कैसी लगी Comment में जरूर लिखें और प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें।